इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि अपना वेबहुक कैसे कॉपी करते हैं। सबसे पहले आपको NextLevelBot लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पे जाना है। जैसे आप डैशबोर्ड पे जाओगे तो आप देख सकते हो राइट साइड में सीक्वेंस वेबहुक लिखा है, आपको इसे कॉपी करना है। ये आपका वेबहुक है, इससे आप पेपर ट्रेडिंग करते हो, इससे ही आप रियल ट्रेडिंग करते हो। अदरवाइज आप चार्टिंग पे काम कर रहे हो तो आपको चार्टिंग का वेबहुक कॉपी करना है, इससे आपके चार्टिंग पे पेपर ट्रेडिंग भी होती है और रियल ट्रेडिंग भी होती है। I hope आपको पता चल गया होगा। Thank you for watching this video and bye.